Hello friends, welcome to YouTubestudy, myself Dinesh Yadav. और आज की इस वीडियो में बताएंगे फ्रेंड्स class 12th का जो इंग्लिश का प्रोज बुक है फ्रेंड्स, तो प्रोज बुक में केवल आपके 7 चैप्टर हैं और सातों चैप्टर से बोर्ड एग्जाम में केवल आपका 4 नंबर का क्वेश्चन पूछता है, जो कि क्वेश्चन होता है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी कि छोटा छोटा क्वेश्चन जो कि 30 वर्ड में उसका आंसर आपको देना होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पहला चैप्टर जो एक गर्ल विथ बास्केट है ना, उसका वीडियो बना दिया। अगर आप उसको नहीं देखे हैं यहाँ पर आई बटन पर उसको देख सकते हैं दबाकर, है ना। आज की इस वीडियो में चैप्टर नंबर 2, 3 और 4, इस वीडियो में 3 चैप्टर को सेलेक्ट करके जो कि 6 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाया है। और इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन बताया हूं, बनाने मतलब बताने वाला हूं, उसका अर्थ हिंदी तथा इंग्लिश में भी बताऊंगा ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। और इस वीडियो को अंत तक देखना फ्रेंड्स, आपसे यही उम्मीद है, क्योंकि बोर्ड का एग्जाम जो है आपका काफी नजदीक है। और, आ, पार्ट 1 ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, और दो दूसरा पार्ट बनाऊंगा उसमें मतलब 5 चैप्टर, 6 चैप्टर यानी 7, मतलब 3 चैप्टर को क्लियर करके उसमें बता दूंगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखना, लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस YouTube study channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे दोस्त। तो चलिए देखिए, यहाँ पर फर्स्ट नंबर जो हमारा क्वेश्चन है ये हमारा है a fellow traveller by A G Gardiners. ये हमारे चैप्टर का नाम है दूसरा, ए फेलो ट्रेवलर, जिसके राइटर हमारे हैं बाय एजी गार्डिनर्स। तो इस चैप्टर से हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कितने सेलेक्ट किए हैं, तो केवल आपको 2। तो चलिए पहला जो क्वेश्चन है कि who was A G Gardiner's fellow traveller. इसको पहले देखिए, ये इसमें 2 क्वेश्चन किया है कि who was A G Gardiner's fellow traveller, मतलब कि एजी गार्डिनर का साथी यात्री कौन था, ठीक है। दूसरा है कि when did the author become aware of his fellow traveller, इसका मतलब when did the author, author मतलब होता है लेखक। तो देखिए फ्रेंड्स, लेखक की, अ, अपने साथी यात्री के बारे में, उम, कब पता चला। तो इसमें क्वेश्चन पूछा है पहला कि एजी गार्डिनर का साथी कौन था, और दूसरा पूछा है कि लेखक की अपने साथी यात्री के बारे में पता कब चला। ये क्वेश्चन देखिए 2018 में, 17 में, 16 में, 12 में पूछा है। हो सकता है कि 2020 में या फ्यूचर बोर्ड एग्जाम में पूछे। तो इसका आंसर देखिए यहाँ पर कि A G Gardiner's fellow traveller was a mosquito. ध्यान से देखिए, एजी गार्डिनर के साथी यात्री एक मच्छर था। यहां तक हो गया। The author become aware of his fellow traveller when he was reading the newspaper and the mosquitoes sat on his nose. यहां से देखिए द ऑथर बीकम, इसका मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, मतलब लेखक को अपने साथी यात्री के बारे में पता चला जब क्या हो रहा था, जब उसके नाक पर एक मच्छर बैठा था, ठीक है। तो इस तरीके से याद करेंगे कि A G Gardiner's fellow traveller was a mosquito, जो मतलब एजी गार्डिनर का साथी यात्री कौन था, तो एक मच्छर था। The author become aware of his fellow traveller when he was reading the newspaper and the mosquito sat on his nose.
मतलब कहेंगे कि लेखक को अपनी साथी यात्री के बारे में, अपने साथी यात्री के बारे में पता चला जब वह अखबार पढ़ रहा था तो उसके नाक पर क्या बैठा, मच्छर बैठा, तब भी याद आ गया। दूसरा जो हमारा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको दिखाता हूं, इसमें लिखा है कि what does breaking the regulation D O R A mean. समझिए कि व्हाट मतलब क्या, डज मतलब ब्रेकिंग मतलब ब्रेकिंग मतलब तोड़ना, the regulation D O R A mean, इसका मतलब कह रहा है कि रेगुलेशन, कहोगे कि regulation D O R A, regulation D O R A तोड़ने का मतलब क्या होता है, है ना। तो ये क्वेश्चन 2019 में पूछा था कि रेगुलेशन डी ओ आर ए तोड़ने का मतलब क्या होता है। इस, इसका आंसर देखिए दोस्त कि breaking the regulation of D O R A means, कह रहा है कि यहाँ पर कहेंगे कि रेगुलेशन, क्या बोलेंगे कि रेगुलेशन डी ओ आर ए तोड़ने का मतलब होता है कि आप दैट, दैट मतलब कि you are not following the principle which provided the British government during the great war. War मतलब युद्ध होता है, ठीक है फ्रेंड्स, यहां तक बता दिया मैंने। देखिए कहेंगे कि रेगुलेशन डी ओ आर ए तोड़ने का मतलब होता है दैट कि you are not following the principle, मतलब कि आप सिद्धांत का पालन नहीं कर रहे हैं यहां तक, विच जो provided the British government during the great war, इसका मतलब कि जो कि ब्रिटिश सरकार को महान युद्ध में मतलब महान युद्ध के दौरान प्र-, मतलब प्रदान किया। तो इसका आंसर इस तरीके से याद कर लेंगे। चलते हैं सेकंड नंबर जो चैप्टर हमारा है, देखिए दूसरा हो गया, तीसरा चैप्टर ये है ना। इस चैप्टर का नाम है the secret of health success and power by James Allen. तो देखिए दोस्त, ये जो हमारा मतलब चैप्टर है तीसरा है ना, the secret of health success and power, जिस जो इसके राइटर हैं जेम्स एलन। तो इस चैप्टर से मैं आपको केवल तीन मतलब तीन थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किया हूं, जिसको आपको अच्छे से बताने वाला हूं। तो देखिए जो हमारा इसमें तीसरा नंबर क्वेश्चन है, what is the secret of securing good health. इसका मतलब क्या हो फ्रेंड्स, इसका अर्थ भी जानेंगे तभी आप मतलब इसका आंसर याद कर पाएंगे। What is the secret of securing good health, ये क्वेश्चन 2018 में पूछा था, 17 में, 16 में। इसका अर्थ जाने तो क्या होता है, इसका अर्थ कि अच्छा स्वास्थ्य हासिल करने के लिए क्या राज है, मतलब अच्छा स्वास्थ्य हासिल करने का क्या राज है। तो इसका आंसर देखिए दोस्त जानेंगे कि we can get good health, यहाँ पर ए है, है ना, health as soon as we realise that the sickness is the result of our error or sin.
साइन मतलब जानते हैं पाप होता है, है ना। तो इसका अर्थ देखिए, we can get, we can get good health, हम लोग अपना स्वास्थ्य, अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त कर सकते हैं। As soon as we realise that the sickness, तो इसका पूरा मैं निचोड़ अर्थ बताता हूं। We can get good health as soon as we realise that the sickness is the result of our error or sin. तो देखिए इसका अर्थ होगा कि जैसे ही हमें, हमें एहसास होता है कि, जैसे ही हमें एहसास होता है, एज सुन एज मतलब जैसे ही हमें एहसास होता है कि बीमारी अच्छी हो सकती है, मतलब एहसास होने लगता है कि बीमारी अच्छी हो, होती, हो सकती है, तो बीमारी हमारी या गलत का परिणाम होता है, ये हमारा बीमारी हमारी या मतलब पाप का परिणाम होता है। साइन मतलब क्या होता है, पाप। तो इसका आंसर आप इस तरीके से मतलब समझ कर याद कर लीजिए, केवल आप इंग्लिश का आंसर इंग्लिश में ही देंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए चार नंबर क्वेश्चन है कि what is the secret of health success and power, जो कि क्वेश्चन 2019 में, 18 में, 13 में, 12 में पूछ लिया है। देखिए कि what is the secret of health success and power, तो इसका आंसर क्या होगा दोस्त कि सफलता, देखिए पहले कहेंगे स्वास्थ्य मतलब स्वास्थ्य, सफलता और शक्ति, पावर मतलब क्या होता है शक्ति, मतलब देखिए हेल्थ मतलब स्वास्थ्य, सक्सेस मतलब सफलता और पावर मतलब शक्ति। कहेंगे कि स्वास्थ्य, सफलता और शक्ति, ठीक है ना, का रहस्य क्या है, क्या का रहस्य क्या है। तो इसका आंसर देखिए यहाँ पर बता रहा हूं कि health, success and power stem from देखिए genuine faith in goodness and oneself as well as देखिए unyielding purity of mind and thought. तो देखिए हेल्थ सक्सेस, देखिए ध्यान से, health success and power stem from genuine faith and faith in goodness. तो देखिए इसका कहेंगे कि स्वास्थ्य की सफलता और शक्ति अच्छाई और अपने आप में वास्तविक विश्वास से और साथ ही मन की विचार की पवित्रता से होती है। इसका अर्थ आप पढ़ेंगे ना तो आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन देखना है और सीधा इसका आंसर यहाँ से याद करना है। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन बताते हैं यहाँ पर। देखिए क्या लिखा है इसमें फाइव नंबर की who is fit to command and control. देखिए क्वेश्चन 2019 में 18 में पूछा है ये वाला कि who is fit to command and control. तो आपको केवल इतना ही आपको याद करना है। देखिए इस कहने का मतलब क्या है कि कमान, देखिए यहाँ पर बताइए कमान और नियंत्रित के लिए कौन उपयुक्त है। तो ये क्वेश्चन आप अच्छे से याद कीजिए कि only he who Only he who command and control himself it fitted to command and control others. पहले इतना कर समझ लेंगे तो थोड़ा पढ़ लेता हूं। Self command and self control can give controlling and commanding power. तो चलिए, only he who command and control himself, कहने का मतलब केवल वही, वही जो उसे नियंत्रण क-, करता है और उसे नियंत्रित करता है, वह दूसरों को आदेश देने, वह दूसरों को, अदर मतलब क्या होता है, दूसरों को, वह दूसरों को आदेश देने और नियंत्रित करने के लिए क्या करता है, फिट बैठता है। क्या होता है, फिट बैठता है। तो आपको ये होप कि ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आ रहा होगा। अब चलिए जो हमारा नेक्स्ट मतलब चैप्टर है आगे वाला, ये हमारा चौथा चैप्टर है, है ना। तो देखिए चौथा चैप्टर जो हमारा, इसमें से आपको केवल एक ही सेलेक्ट किया हूं जो कि इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। देखिए द होम कमिंग, इस चैप्टर का नाम है द होम कमिंग, जिसके राइटर है बाई रविंद्रनाथ टैगोर जी। तो ये हमारा चैप्टर है द होम कमिंग, इसके राइटर हैं मतलब लेखक रविंद्रनाथ टैगोर जी। इसमें से केवल आपको एक ही क्वेश्चन बताऊंगा जो कि इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर लिखा है कि वाई वाज, देखिए फटिक, ये हमारा फटिक लिखा है ना, why was Phatik delirious thought out the night, जो कि 2019 में पूछ रखा है, तो इसको जरूरी है कि आपको याद कर लेना चाहिए। तो why was Phatik delirious throughout the night, इसका मतलब कह रहा है, आप इसको समझिए कि कहने का मतलब है कि फकीर रात भर क्यों बोलता रहा। तो देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है कि वाई वाज फटिक, मतलब फटिक, फटिक मतलब होता है फकीर, है ना, फकीर रात भर क्यों बोलता रहा। तो देखिए इसका आंसर देखेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए Phatik was under the fever, मतलब फटिक बुखार के दौरे में था, मतलब अंडर में था उसके, मतलब उसको बुखार जोरों का था। किसको, मतलब फकीर को। फटिक का मतलब फकीर। The Phatik was under the fever, फकीर मतलब बुखार के दौरे में था। He was feeling severe headache and was afraid of his aunt. देखिए दोस्त यहां से पहले इसका अर्थ, he was feeling severe headache and was afraid of his aunt, इसका मतलब है कि वह, मतलब कहेंगे कि वह गंभीर सिर दर्द महसूस कर रहा था। वह गंभीर सिर दर्द क्या कर रहा था, महसूस कर रहा था दोस्त, है ना, और वह अपने आंट से डर रहा था, ठीक है ना फ्रेंड्स। वह कहेंगे कि वह गंभीर सिर दर्द का महसूस कर रहा था, यानी फीलिंग कर रहा था, और वह अपने आंट से डर रहा था, मतलब आंट मतलब होता है चाची, right. He was troubled about the bad treatment giving by him aunt. देखिए दोस्त, he was troubled about the bad treatment giving by his aunt. इसका मतलब हुआ कि वह अपने आंट द्वारा दिए गए बुखा बुरे उपचार से परेशान था। दोस्त, ही वाज ट्रबल्ड, वह परेशान था about the bad treatment giving by his aunt, अपने आंट के द्वारा दिए गए उपचार से। दोस्त आगे लिखा है कि सो ही लेफ्ट हर होम, इसलिए वो अपना घर को छोड़ दिया, and stayed in the rain throughout the night, और पूरी रात घर से बाहर मतलब बारिश में रहा, भीगा, है ना। He was delirious due to high temperature and panic of her मतलब आंट। देखिए दोस्त, he was delirious due to high temperature and panic of her aunt. इसका मतलब क्या हुआ कि उच्च तापमान, हाई टेम्परेचर का मतलब होता है उच्च तापमान, ठीक है, उच्च तापमान कहेंगे कि उच्च तापमान और उसकी आंट के आतंक के कारण वह बेहाल मतलब कि था, ठीक है। तो इसका आंसर आप इस तरीके से याद कर लेंगे। अगर इसका पीडीएफ चाहिए पूरे क्वेश्चन का तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मैं अपना सेंड कर दूंगा, वहां से भी देख सकते हैं। और बहुत सारी वीडियो मैं बनाया हूं, डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर लेना, है ना फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर लेना, वीडियो पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाने के लिए दोस्त।